गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे और भाई हम भी ठीक ही हैं। तो अभी फ्रेंड्स टाइम हुआ है पाँच दस का, अभी मैं उठ के आई हूँ जस्ट, क्योंकि बच्चों की तो छुट्टियाँ हो ही रही है, हस्बैंड को लेकिन ऑफिस जाना है। वैसे तो मोस्टली सैटरडे संडे की छुट्टी होती है, बट आज उनको सैटरडे के दिन जाना है। तो बस मैं यहाँ पे जो मेरे छोटे मोटे सुबह के काम होते हैं उनको करके आ चुकी हूँ और ये अभी मैं बनाऊँगी भिंडी। तो भिंडी मैंने पहले ही काट के रख दी थी। अगर आप इस तरह की भिंडी या फली वगैरह होती है उनको रात को ही काट के रख देती हो ना, तो फिर सुबह आपका काम है किचन का बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है और फिर मन भी करता है काम करने का। अदरवाइज़ सब्जी को काटने में बहुत टाइम लग जाता है। तो मैंने रात को ही भिंडी को काट के रख दिया था और जो प्याज थी उनको भी मैंने छील के रख दिया था। तो बिल्कुल भी सुबह टाइम नहीं लगता, फटाफट बस एक साइड मैंने चाय चढ़ा दूँगी और एक साइड मैं बना रही हूँ अपनी भिंडी। और जो दूध रखा हुआ था उसकी मलाई निकाल देंगे और उसको लोटे में डाल के रख दूँगी, क्योंकि जब अभी जो ताज़ा दूध आएगा उसको फिर इसमें बॉईल करके रख दूँगी और ये वाला दूध है वो दिन में यूज हो जाएगा। तो यहाँ पे बस प्याज है उनको कट कर लूँगी। और आज जो भिंडी थी ना, पता नहीं कैसी थी, थोड़ी सी पकी पकी होती है ना जो मोटी मोटी भिंडी, उस तरह की थी। इस तरह की बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बट कई बार आ जाती है बस। तो अभी मैं काट लूँगी। और चाय भाई मैं बहुत दिन से कोशिश कर रही हूँ कि मैं चाय को छोड़ दूँ, लेकिन चाय है ना मैं छोड़ ही नहीं पा रही हूँ, क्योंकि वेट मेरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो मैं सोच रही थी जो मीठा है उसको थोड़ा कम किया जाए, क्योंकि रात को डेली सेक वगैरह भी पी लेते हैं, कभी बनाना सेक, चीकू सेक, मैंगो सेक, तो उसमें भी मीठा है वो हमारी बॉडी के अंदर जाता है और जो चाय में है उसमें भी हम यूज़ करते हैं। तो मैं सोच रही थी भाई सेक वगैरह तो गर्मी में छोड़ नहीं सकते, चाय को अवॉइड कर सकते हैं, बट कई दिन से कोशिश कर रही हूँ, नहीं छुट पा रही है। थोड़ी बहुत तो ले ही लेती हूँ सुबह। तो अभी भी मैंने चाय बना ली है और मेरे साथ साथ फिर हस्बैंड को भी लेनी पड़ती है। मैं सोचती हूँ एक कप क्या बनाऊँगी, फिर ये भी ले लेते हैं। तो अभी बस मैं एक दो दिन में सोच रही हूँ कि चाय छोड़ दूँगी, क्योंकि वैसे भी चाय गर्मियों में ठीक नहीं होती सेहत के लिए। तो मैं सोच रही हूँ भाई कि चाय को छोड़ दूँ, लेकिन अभी तो मैं बना रही हूँ, जिस दिन छोड़ दूँगी ना उस दिन बता दूँगी आपको। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरी चाय बन चुकी है और वैसे मेरी चाय बंद भी है, डॉक्टर ने बंद कर रखी है चाय, लेकिन मैं फिर भी थोड़ी सी पत्ती डाल के और फिर पी लेते हैं। बस ये हो जाता है हाँ भाई चाय पी ली है। और चाय मुझे भाई गाढ़ी जो चाय होती है ना मलाई वाली, या फिर आपको जो बगैर पानी का दूध होता है फुल क्रीम का, उससे उसकी चाय बनाओ। और फिर मीठा भी ज़्यादा होना चाहिए, जब पीती हूँ जब तो यही होना चाहिए होता है भाई, मीठा भी ज़्यादा होना चाहिए, दूध भी ज़्यादा होना <laughs> चाहिए। तो ये चीज़ें इस तरह की चाय भाई मुझे पसंद है। तो यहाँ पे फटाफट से चाय है उसको छान लेंगे। और सुबह सुबह चाय मैं जब भी पीती हूँ ना तो कभी भी चाय को खाली नहीं पीते, या तो रस बिस्किट या फ़ैन वगैरह इस तरह से हमेशा लेनी चाहिए। खाली चाय सुबह कभी भी नहीं पीनी चाहिए। जब चाय के साथ आप इस तरह की चीज़ें ले लेते हो ना, फिर ये होता है कि आप काम इजीली कर सकते हो। जब आपको खाना खाना है उस टाइम आप खा सकते हो, तो नाश्ता टाइप का हो जाता है। तो हमारा यही नाश्ता है, ये नहीं कि अलग से बनाते हैं, चाय ले ली दूध ले लिया, इस तरह का ही होता है। और खाना दोनों टाइम जल्दी खाया जाता है, सुबह के टाइम भी जल्दी खा लेते हैं, शाम के टाइम भी जल्दी खा लेते हैं। दिन में फ्रूट्स वगैरह हो गए, कभी सैंडविच बना लिया, कभी खिचड़ी दलिया बना लिया, इस तरह का होता है सिंपल सा रूटीन। तो अभी मैं फटाफट से जल्दी जल्दी काम कर लेती हूँ। तो अभी जो सुबह के चाय के और जो एक दो बर्तन रात के दूध वगैरह के रह जाते हैं, सेक वगैरह के, तो वो थे, वो मैंने धो दिए हैं। भिंडी मेरी बन चुकी है, अभी बस से हस्बैंड भी नहा रहे हैं और अभी मैं फटाफट से बना लूँगी रोटियाँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए भाई तबीयत बहुत ज़्यादा डाउन चल रही है। पैरों में पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा दर्द आ रहा है, एड़ियों में और पंजों में, तो बिल्कुल भी मन नहीं करता कि काम किया जाए, लेकिन भाई काम तो करना ही पड़ेगा। तो बस मैंने सोचा चलो भिंडी बनाइए। भिंडी की जब बनाती हूँ ना तो बच्चे उस टाइम जो रोटी बना के रखते हैं ना वो खा लेते हैं, और सब्ज़ी के साथ नहीं खाते, लेकिन भिंडी के साथ ठंडी रोटी खा लेते हैं। तो इतनी तो ठंडी नहीं होती क्योंकि हम जल्दी खा लेते हैं। तो मैं रख दूँगी इसको हॉटकेस में पैक करके। तो मैं फटाफट से यहाँ पे बना लेती हूँ रोटियाँ। हस्बैंड की पैक कर दी है मैंने और अपनी भी बना ली है साथ साथ। अभी जो किचन है उसको साफ़ कर लेंगे। और आजकल ये खाना खा के नहीं जा रहे हैं सुबह सुबह, तो ये अपनी मीठी लस्सी होती है उसको पी के चले जाते हैं। रबड़ी वगैरह बंद कर दी है अभी बनानी, क्योंकि मेरे डॉक्टर ने बंद कर दी, तो मेरा मन नहीं करता कि भाई मैं रबड़ी बनाऊँ। और बच्चे भी अब बस आनाकानी करने लगे, काफ़ी दिनों से पी रहे थे तो। तो ये अपनी जो मीठी लस्सी होती है उसमें रूह अफ़ज़ा वगैरह डाल के वो पी के चले जाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो किचन का टॉप काउंटर होता है ये भी गंदा हो जाता है, दोनों तीनों टाइम साफ़ करना पड़ता है, क्योंकि जब गर्मी के टाइम में थोड़ा सा आटा भी अगर यहाँ पे रह जाता है ना तो बहुत ज़्यादा चींटियाँ आ जाती है। तो मैं अच्छे से इसको साफ़ कर दूँगी। और इस टाइम विनीत है वो भी उठ के आ चुका है, तो उसको हल्का सा गर्म पानी दे दूँगी। तो बस अभी टाइम आप देख सकते हैं पाँच मिनट है सात बजने में। तो अभी मेरा किचन का काम कंप्लीट हो चुका था और फटाफट से भाई मैंने झाड़ू पोछा जल्दी जल्दी कर दिया था। आज भाई बहुत ज़्यादा डीप तरीके से नहीं किया कि क्योंकि पैरों में दर्द है, इस वजह से मन नहीं कर रहा। तो बस मैं अभी वैसे ही दवाइयाँ ले आई हूँ डॉक्टर से, बट अभी मेरा ट्रीटमेंट बस शुरू हुआ है पैरों का, देखते हैं दवाइयाँ लेते हैं तो कितना आराम होता है। तो बस मैं भी साथ साथ नहा ली थी, लेकिन हमने अभी खाना नहीं खाया था। बच्चे बोल रहे थे मम्मा आप जब नहा के सारा काम फिनिश कर लोगे ना उसके बाद ही खा लेंगे सब लोग। तो बस हस्बैंड जा चुके थे ऑफिस। यहाँ पे जो कपड़े थे वो मैंने पहले मशीन में डाल दिए थे, उसके बाद मैं नहा के आ चुकी हूँ, मैंने अपने कपड़े डाल दिए थे। वो फटाफट से जो वाइट कपड़े होते हैं ना कई बार मशीन में साफ़ नहीं होते, तो उनको बस थोड़ा सा साबुन लगा दूँगी और इन कपड़ों को फटाफट से सुखा दूँगी। कुछ कपड़े यहाँ पे सुखा देती हूँ जो मैंने गैलरी में अपना एक तार बांधा हुआ है, जो दुपट्टे वगैरह होते हैं या फिर ज़्यादा कलरफुल कपड़े होते हैं या फिर जिसमें नील वगैरह डालते हैं ना, बनियान वगैरह होती है जो, वो कपड़े मैं यहाँ पे डाल देती हूँ। और बाकी जो मोटे कपड़े होते हैं थोड़े उनको डाल देती हूँ बाहर। तो यहाँ पे ये टब देखो वही रखा हुआ है, जब नया नया आया था ना तब तो डेली नहाते थे और अब कोई हाथ भी नहीं लगाता। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरा काम हो चुका था कपड़े धोने का, कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। तो अभी जो सब्जी आई हुई थी ये आई थी फ्राइडे की शाम को, लेकिन उस टाइम मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन थी तो मैंने सब्जियाँ भाई खोली नहीं, ऐसे रखी रही। तो अभी बस मैं इन सब्जियों को भी धो के फटाफट से रख दूँगी, जब तक इनका हम खाना वगैरह खाएंगे, इनका पानी है वो निकल लेगा और फिर इनको मैं फ्रिज में लगा दूँगी। तो ये पता नहीं आज ये बोल रहे थे नए तरीके की क्या ये फ्रूट वगैरह पहले तो खाते थे, लेकिन अब आजकल कोई नहीं खाता इनको, बट ये ले आए हैं कि खा के देखना कैसे लगेंगे। कुछ मस्कमेलन थे और कुछ ये पहले के टाइम की आती थी इस तरह की कचरियाँ बोलते थे, फ्रूट बोलते थे, पता नहीं, तो ये भी ले आए थे। और यहाँ पे मैंने परवल मंगाई थी बहुत दिनों के बाद, और कुछ थी ये फली ग्वार की और खीरे टमाटर ये कर ले आए थे। तो सब्जियाँ सारी धो के रख दी है। अभी जो मैंने सिंक है वो भी साफ़ कर दिया है। तो फ्रेंड्स अभी इस वीडियो को बंद कर देते हैं, काफ़ी बड़ी हो गई। उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करना।